शुभ प्रभात बच्चों, आज हम पुस्तक वसंत का तेरहवां पाठ जो है मैं सबसे छोटी हूँ करेंगी। यह एक कविता है और प्रस्तुत कविता हिंदी भाषा के प्रसिद्ध कवि और साहित्यकार श्री सुमित्रानंद पंत जी द्वारा लिखी गई है। तो हम करते हैं कविता के अर्थ, मैं सबसे छोटी हूँ। मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोदी में सोऊं, तेरा अंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ, कभी ना छोड़ूं तेरा हाथ। कविता के प्रथम पद में एक छोटी बच्ची कह रही है कि काश मैं अपनी माँ की सबसे छोटी संतान बनूं, मैं सबसे छोटी हूँ, यानी कि मैं अपनी माँ की सबसे छोटी संतान बनूं, क्योंकि तेरी गोदी में सोऊं, ताकि मैं उनकी गोदी में प्यार से सो सकूं। तेरा अंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ, कभी ना छोड़ूं तेरा हाथ। प्यार से उनका आंचल पकड़कर हमेशा उनके साथ घूमती रहूँ और उनका हाथ कभी ना छोड़ूं, जिस प्रकार छोटे बच्चे करते हैं। बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे चलती है मात, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। इन कविता के इस पद में बालिका कह रही है कि जैसे ही हम बड़े हो जाते हैं, बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे चलती है मात, यानी कि बड़ा जैसे हम बड़े हो जाते हैं तो माँ हमारा साथ छोड़ देती है, यानी कि जिस तरह छोटे बच्चे को प्यार किया जाता है उस तरह सदा अपने छोटे बच्चों को साथ लेके जिस तरह माँ घूमती रहती है, बड़ा होने पर फिर हमें उस तरह से साथ साथ लेकर नहीं घूमती। हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात, फिर वह दिन रात हमारे आगे पीछे नहीं घूमती, इसलिए हमें छोटे ही बने रहना चाहिए। अपने कर से खिला दुला मुख धूल पहुंच सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। अपने कर से, कर यानी कि हाथ से। कविता में बच्ची आगे कहती हैं कि बड़ा होने के बाद माँ हमें अपने हाथ से ना तो खिलाती है और ना दुला मुख यानी कि नहलाती भी नहीं है और ना ही सजाती, धूल पहुंच सज्जित कर गात, ना ही हमें सजाती है ना संवारती है अगर हम धूल में गंदे हो जाते हैं तो। थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। और फिर माँ हमें प्यार से एक जगह बिठाकर खिलौनों से नहीं खिलाती और परियों की कहानी भी नहीं सुनाती। ऐसी बड़ी ना होऊं मैं, तेरे तेरा स्नेह ना खोऊं मैं, तेरे अंचल की छाया में छिपी रहूं निष्प्रिय निर्भय, कहूँ दिखा दे चंद्रोदय। कविता में के अंतिम पद में बच्ची कह रही है कि मुझे बड़ा नहीं बनना है, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो माँ का आंचल, तेरा स्नेह ना खोऊं मैं तेरी अंचल की छाया में, यानी कि वो ना तो माँ का प्यार खोना चाहती है और ना माँ के आंचल का साया खोना चाहती है, जिसमें वह अपने आप को बहुत ही निष्प्रय निर्भय यानी कि निर्भय और सुरक्षित समझती है और आराम से उसमें सो जाती है बिना किसी डर के। और कहूँ दिखा दे चंद्रोदय, और जिस तरह छोटे बच्चे कहते हैं चंद्रमा के उगने की बात फिर से वहाँ से कहना चाहती हूँ। अंततः बच्ची हमेशा छोटी ही बने रहना चाहती है, क्योंकि बड़ा होने के बाद उसे माँ का प्यार और दुलार उस तरह नहीं मिल पाता जिस तरह एक छोटे बच्चे को सदा मिलता है। यह थी हमारी कविता, मैं सबसे छोटी हूँ। धन्यवाद।